bollywood में एक ऐसा एक्टर रहा भाई जिसने रातों रात खूब नाम कमाया। जी हाँ, नब्बे के दशक में आई फिल्म phool aur kaante तो आप सबको याद होगी। इस फिल्म में कई नए चेहरे नजर आए थे। ये फिल्म कॉलेज लाइफ पर बेस्ड थी, जिसमें आज के सुपरस्टार अजय देवगन, साउथ की कामयाब एक्ट्रेस मधू के अलावा एक और नाम शामिल था और वो नाम था रॉकी, यानी कि arif khan का। आज arif khan कहाँ है ये किसी को नहीं पता, लेकिन बीते दिनों एक वीडियो वायरल हुई जिससे ये साफ हुआ कि arif khan आखिर क्या कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम जानते हैं कि आखिर फिल्मों से दूर होने के बाद एक्टर arif khan कहाँ चले गए, क्या करने लगे, ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने रातों रात अपनी चकाचौंध भरी जिंदगी से अलविदा कहा। पहली ही फिल्म से रॉकी को मिली कामयाबी के बाद फिल्म का नाम ही उनकी पहचान बन गया। लोग उन्हें रॉकी के नाम से जानने लगे। ऐसे में मन में कई बार ये सवाल आया कि भाई फिल्म से मिली पॉपुलैरिटी के बाद कई लोगों ने उन्हें काम ऑफर किया, उन्होंने कई काम किए, लेकिन अचानक से वो गायब हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स का मानना है कि phool aur kaante की फिल्म के बाद जो भी उन्हें सक्सेस मिली थी, उसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, जिसमें बागी सुल्तान, मोहरा, वीरगति जैसी दर्जनों फिल्में शामिल रहीं। रिपोर्ट्स का मानना यह भी है कि arif khan का सिनेमा जगत से दूर दूर तक अब कोई वास्ता नहीं है। उनके पिता सिलाई का काम करते थे, जिनसे आरिफ ने ड्रेस डिजाइन का काम भी सीखा था, लेकिन वो ये काम नहीं करना चाहते थे, मॉडलिंग करना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने काफी मेहनत की और मॉडलिंग में सक्सेस भी हो गए। इसी बीच उन्हें फिल्म मिली phool aur kaante। उस वक्त फिल्म के मेकर्स को फिल्म में रॉकी नाम के किरदार के लिए एक नए चेहरे की तलाश थी। नए चेहरे के रूप में रॉकी के किरदार के लिए arif khan को साइन कर लिया गया। एक्टिंग की ए बी सी डी भी उन्हें नहीं आती थी, लेकिन एक्टिंग करने का जुनून था, मॉडलिंग करने का पैशन सर पर सवार था, इसलिए उन्होंने फिल्म के लिए हामी भर दी। फिल्म रिलीज हुई तो सुपरहिट हो गई। पहली ही फिल्म से आरिफ का करियर भाई चल निकला। इसके बाद उन्होंने बॉलीवुड में बतौर विलन लगभग दर्जनों फिल्में की, लेकिन एक समय ऐसा आया जब फिल्मों से उनका मोह पूरी तरह से भंग हो गया और वो बॉलीवुड की चकाचौंध भरी जिंदगी को छोड़कर एक अलग ही दुनिया में जाने का फैसला कर चुके थे। arif khan के आज पांच बेटे हैं, जिनमें से दो जुड़वा हैं, दो बेटों की शादी हो चुकी है, जबकि तीन बेटे कॉलेज में अपनी पढ़ाई पूरी कर रहे हैं। लंबे समय से arif khan गायब है, लेकिन बीते दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है, जहां से कहा जा रहा है कि भाई ये वीडियो किसी और का नहीं बल्कि खुद arif khan का है। इस वीडियो में कभी हैंडसम से दिखने वाले arif khan दाढ़ी बढ़ाकर पूरी तरह से मौलाना बने हैं और धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। वीडियो देखिए जिसमें arif khan धर्म को लेकर बातें करते हुए नजर आ रहे हैं। फिल्मी दुनिया से 24 साल से दूर हुए आरिफ को अब पहचानना पूरी तरह से मुश्किल है। कभी हैंडसम लुक में वो नजर आते थे, लेकिन आज वो एक धार्मिक व्यक्ति बन गए हैं। उन्होंने बताया कि वो कभी भी इस तरह धर्म का प्रचार प्रसार नहीं करना चाहते थे। वो अपनी फिल्मी दुनिया में काफी ज्यादा खुश थे, लेकिन उनकी माँ और भाई और उनकी पत्नी का उन्हें मौलाना बनाने के पीछे बड़ा हाथ रहा है।
जहां आरिफ अक्सर इन चीजों से भागा करते थे, वहीं उनके भाई यूसुफ खान हज करने के बाद अपनी बैंक की नौकरी छोड़कर एक धार्मिक व्यक्ति बन गए थे। हालांकि आरिफ के पिता उनकी फिल्मों में कामयाबी और नाम से बहुत खुश थे, लेकिन उनकी माँ को, उनकी पत्नी को, उनके भाई को उनका ये नेम, फेम, पैसा कुछ खास पसंद नहीं था और कुछ खास रास भी नहीं आ रहा था। जिसके बाद उन्होंने आरिफ को मौलवी बनने की सलाह दी और उन्हें कई बार ऐसे मौलवियों से मिलाया जो कि तबलीगी जमात को प्रमोट करते थे। उनके भाई ने एक बार उन्हें जमात के मौलवी को उन्हें समझाने के लिए भेजा तो उसे फकीर समझकर arif khan ने पैसे दे दिए। तब आरिफ से उसने पूछा कि मरना है कि नहीं मरना। आरिफ को यह सवाल सुनकर बहुत गुस्सा आया और उन्होंने जवाब दिया कि मुझसे बड़े आप हैं तो पहले आप ही मरेंगे। उस मौलवी ने कहा कि हाँ, पहले मैं ही मरूंगा, लेकिन ये जवाब दो कि कब्र में तुम्हारे साथ गाढ़ी जाएगी या फिर दाढ़ी जाएगी। आरिफ ने सोचा कि ये सवाल काफी अजीब है, कब्र में गाड़ी कैसे जा सकती है, वहां तो दाढ़ी ही जा पाएगी। बहरहाल उस मौलवी ने काफी समझाया, लेकिन फिर भी arif khan ने फिल्म लाइन और पैसे के पीछे भागना छोड़कर इस्लाम की सेवा में लग जाएं, इस बात को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लिया। अंग्रेजी भाषा में आरिफ से उन्होंने बात की, इंग्लैंड से आए नौजवानों से उन्हें मिलवाया, जमात में उनके साथ आए थे। आरिफ ने ये देखा तो भाई सब कोई उन्हें रॉकी रॉकी कहकर चिल्लाना शुरू कर दिया, उनसे ऑटोग्राफ लेने लगा। सेल्फी का दौर नहीं था, इसलिए ऑटोग्राफ ही लिया जाता था। जाहिर सी बात है कि आरिफ को ये सब अच्छा लगा। वहां सभी लोगों ने उनसे रिक्वेस्ट की कि आज का खाना हमारे साथ ही खाए, जिसे आरिफ ने कबूल भी कर लिया। इस बीच बहुत सारी धर्म की बातें हुई, जिसके बारे में आरिफ ने बताया भी कि भाई ये सारी बातें उनके सर के ऊपर से गुजर गई। उन्होंने तो बस खाना खाना था और वहां से फिर निकल जाना था। आरिफ ने खाना खाया और खाना खाने के बाद वहां से निकलने लगे। तभी डॉक्टर साहब ने उनसे रिक्वेस्ट की कि आज रात वो यहीं रुक जाएं, अपना नरम बिस्तर छोड़कर एक रात वो अल्लाह की चटाई पर सो जाएं। बार बार अल्लाह के नाम पर आरिफ मना ना कर सके और अल्लाह नाराज ना हो जाएं, इस डर से वो तैयार भी हो गए। आरिफ कहते हैं कि तबलीगी जमात वाले वैसे भी एक बार पकड़ ले तो किसी को अपनी बात समझाए बिना छोड़ते नहीं हैं। आरिफ ने यह भी सोचा कि चलो भाई एक दिन की बात है, इसके बाद तो मैं कौन सा कन्विंस होने वाला हूँ। हालांकि उन्होंने एक रात बिताई, तभी वहां चर्चा हुई कि रात में जाकर जमातियों की पहरेदारी कौन करेगा। आरिफ ने पूछा ऐसा करने से क्या होगा। जवाब मिला कि पुण्य का काम है, इससे जन्नत का रास्ता खुलता है और अपने गुनाह माफ होते हैं। आरिफ ने कहा ठीक है, मैं भी जागूंगा रात में। आरिफ को थोड़ी देर सोने के लिए कहा गया ताकि बाद में रात भर जाग कर वो पहरा दे सके। आरिफ ने बताया कि रात को अपने एक साथी के साथ जब वो पहरा दे रहे थे तो अचानक खूब रोने की आवाज सुनाई देने लगी और वो बुरी तरह से डर गए। तब उनके साथी ने बताया कि एक रिवाज है। खैर रात बीती और आने वाली सुबह आरिफ की जिंदगी में एक नई सुबह बनकर आई थी। आरिफ की दुनिया पूरी तरह से बदल चुकी थी। उनका डर अब सुकून में बदल चुका था, जिसकी शायद वो वर्षों से तलाश कर रहे थे। ऐसा नहीं है कि arif khan ने आसानी से फिल्मी दुनिया को छोड़ दिया हो और वो एक धार्मिक व्यक्ति बन गए हों।
उन्होंने फ़िल्मों के ज़रिए जो भी दौलत, जो भी पैसा कमाया था, जो भी शोहरत कमाई थी, वो सब कुछ गरीबों, ज़रूरतमंदों और रिश्तेदारों में बांटकर थोड़ा बहुत जो बचा था अपनी ज़रूरत के हिसाब से वो लिया और मुंबई में ही एक छोटा सा शरबत और जूस सेंटर चलाने लगे। लोगों ने उन्हें देखा तो कहा कि भाई ये तो आसमान से गिरा और खजूर में अटका। लेकिन आरिफ तय कर चुके थे कि अब उन्हें फिल्मी दुनिया में लौट कर नहीं जाना। उन्होंने इसी दौरान आर्थिक तंगी का भी सामना किया, लेकिन हिम्मत नहीं आ रही। तीन सालों तक ये काम किया, इसके बाद उन्होंने कपड़े का शोरूम भी खोला, चार पांच सालों तक वहीं रहे। फ़िलहाल आरिफ अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा इस्लाम के प्रचार प्रसार में लगाते हैं और बाकी अपने परिवार और कारोबार को देते हैं। दो साल पहले जब ये वीडियो सामने आया तब मौलाना साहब के अंदाज में भाई arif khan बैठे हुए दिखाई दिए। हर कोई चौंक गया कि एक्टर मौलाना कैसे बन सकता है। बड़ी हुई दाढ़ी, सफेद कुर्ते, सफेद टोपी में arif khan को देखकर हर किसी ने हैरानी जताई। आज वो तबलीगी जमात का हिस्सा है, धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। एक एक्टर जो आज बहुत ज्यादा नाम कमा सकता था, लेकिन अब उसने चकाचौंध वाली, लाइमलाइट वाली जिंदगी छोड़ करके मौलाना बनना चुना है। आपका इस पर क्या कहना है, कमेंट करके बताइए।